नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। G20 सम्मेलन में सीएम नीतीश और PM modi के बीच हुई मुलाकात के बाद केंद्र सरकार की ओर से बीते दिन यानी कि रविवार को अवकाश का दिन होने के बावजूद बिहार के त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थानों के लिए 1942 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। बता दें कि इसकी जानकारी राज्य सरकार को दे दी गई है। वहीं इस बात की पुष्टि पंचायती राज विभाग के अपर मुख्य सचिव मिहिर कुमार सिंह के द्वारा की गई है। मालूम हो कि वित्तीय वर्ष दो हजार तेईस-चौबीस में पंद्रहवें वित्त आयोग की अनुशंसा के तहत केंद्र सरकार से अनुदान के रूप में कुल तीन हजार आठ सौ चौरासी करोड़ रुपए की राज्य सरकार को प्राप्त होनी है। G20 के समापन सत्र में पीएम ने कहा, कुछ ज्वलंत समस्याएं विश्व के सामने हैं जो सभी देशों के वर्तमान और भविष्य दोनों को प्रभावित कर रही हैं। साइबर जगत से आतंकवाद को नए माध्यम और फंडिंग के नए तौर तरीके मिल रहे हैं। ये हर देश की सुरक्षा और समृद्धि के लिए बहुत महत्वपूर्ण विषय है। जब हम हर देश की सुरक्षा और हर देश का संवेदना का ध्यान रखेंगे तभी एक भविष्य का भाव सशक्त होगा। दुनिया के सामने मौजूद साइबर सुरक्षा और क्रिप्टो करेंसी जैसी चुनौतियों से हम परिचित हैं। इनके, इनके नियमन के लिए हमें वैश्विक फ्रेमवर्क की जरूरत है और इस दिशा में जल्द से जल्द ठोस कदम उठाने होंगे। सरकार एक बार फिर सस्ता सोना खरीदने का मौका दे रही है। सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड योजना 2023-24 की दूसरी खेप सोमवार यानी 11 सितंबर से खुल गई है। इसमें अगले पाँच दिन तक यानी 15 सितंबर तक निवेश कर सकते हैं। आरबीआई ने इस बार सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड के लिए पाँच हजार नौ सौ तेईस रुपए प्रति ग्राम का भाव तय किया है, जबकि दिल्ली सराफा बाजार में सोना 8 सितंबर को साठ हजार एक सौ पचास रुपए प्रति 10 ग्राम पर बंद हुआ था। अगर आप सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदने के लिए ऑनलाइन आवेदन करते हैं तो प्रति ग्राम पचास रुपए की छूट मिलेगी। इसका मतलब आपको एक ग्राम सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड खरीदने के लिए पाँच हजार आठ सौ तिहत्तर रुपए ही चुकाने होंगे। G20 शिखर सम्मेलन खत्म हो गया है। सम्मेलन के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बड़ा बयान दिया। वहीं इसके बाद तुर्की के राष्ट्रपति रजब तैयब एर्दोगान ने भी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत को अस्थायी सीट मिलने पर हमें गर्व होगा, लेकिन आपको यह समझना होगा कि दुनिया पांच देशों से अधिक बड़ी है। जब हम कहते हैं दुनिया पांच से बड़ी है तो हमारा मतलब केवल अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन और रूस से बड़ी है, बल्कि हम जो कहते हैं वह सभी के बारे में है। हम जो कहते हैं वह सभी के बारे में है। हमारे पास केवल स्थायी सदस्य ही होने चाहिए। संयुक्त राष्ट्र में कुल एक सौ पंचानवे देश हैं और सभी स्थायी होने चाहिए और इसको एक रोटेशनल सिस्टम के आधार पर काम करना चाहिए। भारत ने कैंसर और लीवर की नकली दवाओं को लेकर विश्व स्वास्थ्य संगठन के अलर्ट के बाद सख्ती बढ़ा दी है। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दवा सुरक्षा चेतावनी के कारण कैंसर के इंजेक्शन एडसेट्रिस और लीवर की दवा डिफिलिटेलिया को आवाजाही और बिक्री पर निगरानी बढ़ाई गई है। भारतीय औषधि महानियंत्रक ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के औषधि नियंत्रकों को बिक्री पर कड़ी निगरानी रखने का निर्देश दिया है। सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman आज यानी सोमवार 11 सितंबर को राष्ट्रपति भवन पहुंचे, जहां उनका औपचारिक स्वागत किया गया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें गले लगाकर अभिवादन किया। वहीं राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू भी इस दौरान मोहम्मद बिन सलमान के स्वागत के लिए मौजूद रही। बता दें कि G20 के लिए सऊदी अरब को विशेष मेहमान के रूप में आमंत्रित किया गया था। G20 में शिरकत करने आए दुनिया भर के देशों के शासनाध्यक्ष रविवार को ही स्वदेश वापस लौट गए, लेकिन crown prince Mohammed bin Salman आज भारत का दौरा कर रहे हैं।
बॉलीवुड के सुपरस्टार शाहरुख खान ने अपने सोशल मीडिया हैंडल पर दुनिया भर के नेताओं की मेजबानी करने वाले G20 प्रेसिडेंसी कार्यक्रम को सफलतापूर्वक आयोजित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को हार्दिक बधाई दी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शाहरुख ने लिखा, भारत की G20 अध्यक्षता की सफलता और दुनिया के लोगों के बेहतर भविष्य के लिए राष्ट्रों के बीच एकता को बढ़ावा देने के लिए माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई। इसने हर भारतीय के दिल में सम्मान और गौरव की भावना पैदा की है। सर, आपके नेतृत्व में हम अलगाव में नहीं बल्कि एकता में समृद्ध होंगे। एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। केंद्रीय गृह मंत्री Amit shah ने भारत की G20 अध्यक्षता की ऐतिहासिक कामयाबी के लिए रविवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बधाई दी और कहा कि यह शिखर सम्मेलन देश के हर उस नागरिक के लिए एक अमिट छाप छोड़ गया है जो भारतीय परोपकारी सांस्कृतिक मूल्यों की महानता में विश्वास करता है। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने सम्मेलन की कामयाबी के लिए PM modi को सराहा। केंद्र ने विभिन्न देशों में भारत से निर्यात होने वाले बासमती चावल का न्यूनतम निर्यात मूल्य एक हजार दो सौ डॉलर प्रति मीट्रिक टन तय कर दिया है। बासमती के नाम पर विदेश में बेची जाने वाली गैर बासमती चावल पर रोक लगाने के लिए सरकार ने ऐसा किया है। कच्चे गैर बासमती चावल पर रोक के बाद यह देश भर में चावल निर्यातकों के लिए दूसरा सबसे बड़ा झटका माना जा रहा है। इससे निर्यातकों के पहले से ही सस्ती दर पर किए गए सौदों पर भी संकट आ गया है। निर्यात में बड़ी गिरावट की भी आशंका उत्पन्न हो गई है। वहीं घरेलू बाजार में चावल सस्ता होने की संभावना जताई जा रही है। G20 सम्मेलन के पहले दिन भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने विदेशी मेहमानों के लिए भारत मंडपम में खास डिनर का आयोजन किया था, जिसमें भारत मंडपम के लेवल तीन पर डिनर का आयोजन किया गया था। इसको लेकर समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने बीजेपी पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि विदेशी मेहमानों को सोने की थाली में छप्पन भोग परोसे, देश के करोड़ों लोग बस पांच किलो अनाज के भरोसे। अगला चुनाव इसी भेद को मिटाने के लिए लड़ा जाएगा। दिखावा भी छलावा होता है, या कहिए जुमले का पर्यायवाची। बीजेपी के दिखाए झूठे स्वर्णिम स्वप्न की नींद से जनता जाग गई है। वैसे तो भूखी आंख को सुनहरे सपने नहीं आ सकते। पूर्व उप मुख्यमंत्री एवं राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने कहा कि G20 सम्मेलन के अवसर पर राष्ट्रपति के रात्रि भोज में शामिल होकर मुख्यमंत्री nitish kumar ने घरेलू राजनीति को परे रखा, लेकिन उनकी सरकार के मंत्री और पार्टी प्रवक्ताओं ने भारत की बड़ी कूटनीतिक सफलता पर ओछे बयान देकर वैश्विक मुद्दों पर अपनी नासमझी और दुर्भावना ही प्रकट की। उन्होंने कहा कि जब देश की सबसे बड़ी और सत्तारूढ़ पार्टी भाजपा सहित किसी दल के अध्यक्ष को आमंत्रण नहीं था, तब कांग्रेस क्यों मुंह फुलाए बैठी रही। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो के विमान में तकनीकी खराब आ गई है। हवाई अड्डे के अधिकारी ने एएनआई को बताया कि कनाडाई प्रतिनिधि मंडल तब तक भारत में रहेगा जब तक कि जमीन पर इंजीनियरिंग टीम समस्या को ठीक नहीं कर लेती। प्रेस सचिव मोहम्मद हुसैन ने कहा, हवाई अड्डे के लिए हमारे प्रस्थान पर हमें कनाडाई सशस्त्र बलों द्वारा अवगत कराया गया कि सी एफ सी शून्य शून्य एक तकनीकी समस्याओं का सामना कर रहा है। इन मुद्दों को रातों रात ठीक नहीं किया जा सकता। वैकल्पिक व्यवस्था होने तक हमारा प्रतिनिधिमंडल भारत में रहेगा। G20 शिखर सम्मेलन से इतर बेहद महत्वाकांक्षी भारत मिडिल ईस्ट यूरोप आर्थिक कॉरिडोर का ऐलान किया। इसमें ग्लोबल बिजनेस के लिहाज से गेम चेंजर होगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने इस गलियारे के महत्व के बारे में बताया कि इससे भारत और यूरोप के हजारों किलोमीटर की दूरी को कम किया जा सकेगा। भारत मिडिल ईस्ट यूरोप इन क्षेत्रों में एक अच्छा अलाइनमेंट है। उनके पास एक समान सोच और साझा मूल्य है। अब भारत और यूरोप के बीच की दूरी हजारों किलोमीटर कम होगी। इसके साथ ही भारत, यूरोप और मिडिल ईस्ट के बीच व्यापार, परिवहन सुविधाएं और अवसर बढ़ेंगे।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने शनिवार को G20 में शामिल होने आए राष्ट्राध्यक्षों व देश के विभिन्न राज्यों के मुख्यमंत्रियों को राष्ट्रपति भवन में भोज के लिए आमंत्रित किया था। भोज की एक तस्वीर रविवार को खूब चर्चा में रही। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ nitish kumar प्रसन्न मुद्रा में खड़े नजर आ रहे हैं। तस्वीर में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू और अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन भी हैं। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar को प्रधानमंत्री ने अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन से भेंट कराई और उनके बारे में बताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इंस्टाग्राम अकाउंट पर डाली गई इस तस्वीर की राजनीतिक गलियारे में खूब चर्चा हो रही है। कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने G20 सम्मेलन को बेहद सफल बताते हुए विदेश मंत्री एस जयशंकर, G20 Sherpa अमिताभ कांत को बधाई देने की बात कही है। शशि थरूर ने कहा, मैं G20 Sherpa अमिताभ कांत और हमारे विदेश मंत्री दोनों के संपर्क में हूं और मैं उन्हें बधाई दूंगा, क्योंकि उन्होंने जो किया है वह निश्चित रूप से भारत के लिए बहुत अच्छा है। जहां तक यूक्रेन का सवाल है तो यह एक असंभव कार्य है। यह वास्तव में बहुत प्रभावशाली है, इसलिए इसे पूरा करना वास्तव में एक अत्यंत प्रभावी उपलब्धि थी। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बारिश के बाद भारत के G20 शिखर सम्मेलन के आयोजन स्थल भारत मंडपम में पानी की कथित तस्वीरें और वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हैं। इनके वायरल होने के बाद विपक्षी दल कांग्रेस को भी केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर निशाना साधने का मौका मिल गया। वहीं अब पीआईबी फैक्ट चेक ने पोस्ट में आगे कहा कि यह दावा अतिशयोक्तिपूर्ण और भ्रामक है। रात भर की बारिश के बाद पंपों को काम पर लगाने के कारण खुले क्षेत्र में मामूली जल जमाव को तेजी से साफ कर दिया गया। फिलहाल आयोजन स्थल पर कोई जल जमाव नहीं है। आईआरसीटीसी आपके लिए उत्तर भारत देवभूमि टूर पैकेज लेकर आया है। इस पैकेज में अगर आप बुकिंग करते हैं तो आपको भारत गौरव स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन से देश के अलग अलग धार्मिक स्थलों के दर्शन का मौका मिलेगा। आईआरसीटीसी के इस पैकेज के तहत आपको हरिद्वार, ऋषिकेश, अमृतसर, वैष्णो देवी मंदिर और मथुरा घूमने का मौका मिलेगा। आठ रात और नौ दिन के इस पैकेज की शुरुआत अट्ठाईस अक्टूबर से पुणे से होगी। इस पैकेज में यात्री पुणे के अलावा लोनावाला, करजत कल्याण, वसई रोड, वापी सूरत और वडोदरा स्टेशनों से बोर्डिंग डिबोर्डिंग कर सकेंगे। इस टूर पैकेज के लिए बुकिंग यात्री आईआरसीटीसी की वेबसाइट IRCTC tourism dot com पर जाकर कर सकते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक अक्टूबर तक अंतर बैंक उधारी और या कॉल मनी मार्केट में लेन देन के लिए प्रायोगिक रूप से डिजिटल रुपए की शुरुआत कर सकता है। केंद्रीय बैंक के कार्यकारी निदेशक अजय कुमार चौधरी ने रविवार को यह बात कही। थोक केंद्रीय बैंक डिजिटल मुद्रा, जिसे डिजिटल रुपया थोक के रूप में जाना जाता है, की शुरुआत एक नवंबर दो हज़ार बाईस को हुई थी। इसका उपयोग सरकारी प्रतिभूतियों में द्वितीयक बाजार लेन देन के निपटान तक सीमित था। भारत ने G20 शिखर सम्मेलन का सफल आयोजन किया, जिस पर दुनिया की निगाहें टिकी हुई थी। सम्मेलन के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने G20 की अध्यक्षता ब्राजील के राष्ट्रपति लूला डा सिल्वा को सौंप दी। इस बीच सम्मेलन की कुछ तस्वीरें ऐसी सामने आई है जिन्होंने इंटरनेट पर लोगों का ध्यान आकर्षित किया। इसी में से एक है ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक की तस्वीर, जिसमें वे बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना से घुटने के बल बैठकर बात कर रहे हैं। ये तस्वीर वायरल हो गई। एक्स यूजर्स ने तस्वीर को शेयर करते हुए लिखा है कि बड़े लोगों में अहंकार नहीं होता। कई लोगों ने तस्वीर को बेहद प्यारा और आकर्षक बताया है। एक तरफ जहां देश में G20 सम्मेलन हो रहा, जिसको लेकर पूरे देश में उत्साह है, बीजेपी से गर्व की बात कह रही है, दूसरी तरफ जेडीयू के मंत्री ने G20 समिट को लेकर बड़ा बयान दे दिया है, जिसके बाद राजनीति में हलचल पैदा हो गई है। मंत्री मदन सहनी ने कहा कि G20 केवल समय की बर्बादी है, इससे कोई फायदा नहीं होने वाला है, जिसके बाद अब बयानबाजी का दौर शुरू हो गया है। जहां बीजेपी ने जवाब देते हुए कहा कि जब उनके मुख्यमंत्री को ही नहीं समझ आता तो मंत्री को क्या ही बोले।
पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के सांसद भतीजे अभिषेक बनर्जी ने दावा किया है कि ईडी ने पेश होने के लिए उन्हें नोटिस भेजा है। अभिषेक बनर्जी ने एक्स पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लिए बिना लिखा, इंडिया गठबंधन की समन्वय समिति की पहली बैठक तेरह सितंबर को दिल्ली में होगी। मैं भी इस समिति का सदस्य हूं, लेकिन ईडी ने समन जारी कर इसी दिन मुझे पेश होने के लिए कहा है। कोई मदद नहीं कर सकता, लेकिन छप्पन इंच की छाती वाले मॉडल की कार्यरता पर मुझे आश्चर्य होता है। दरअसल अभिषेक बनर्जी इंडिया की समन्वय समिति के मेंबर हैं। कोमोरोस संघ के अध्यक्ष और अफ्रीकी संघ के चेयरपर्सन अजाली असोमानी ने रविवार को कहा कि भारत आबादी और अब चीन से आगे होने के लिहाज से एक महाशक्ति है। असोमानी ने कहा कि दुनिया की पांचवी महाशक्ति के रूप में भारत के लिए अफ्रीका में पर्याप्त अवसर है। हम जानते हैं कि भारत काफी शक्तिशाली है, वह अंतरिक्ष में गया, इसलिए हम बस समन्वय करने की जरूरत है। भारत आबादी के मामले में एक महाशक्ति है, भारत अब चीन से आगे है। G20 परिवार में औपचारिक रूप से शामिल किए जाने के बाद जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें गले लगाया तो एयू चेयरपर्सन ने कहा कि यह उनके लिए भावनात्मक पल था। फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रों ने G20 शिखर सम्मेलन के इतर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। इसके बाद फ्रांसीसी राष्ट्रपति मैक्रों ने PM modi से गले मिलते हुए एक तस्वीर ट्वीट की। इस तस्वीर के कैप्शन में उन्होंने लिखा, वसुधैव कुटुंबकम। इसके आगे उन्होंने अंग्रेजी और फ्रेंच भाषा में इसका अर्थ भी लिखा है। मैक्रों की इस तस्वीर को सोशल मीडिया में काफी पसंद किया जा रहा। लोग इसे लेकर तरह तरह की चर्चा भी कर रहे हैं। वैश्विक कूटनीति पर निगाह रखने वाले विशेषज्ञों का मानना है कि फ्रांसीसी राष्ट्रपति मैक्रों और PM modi की इस तस्वीर के कई रणनीतिक मायने हैं। G20 के नारे एक पृथ्वी एक परिवार एक भविष्य पर टिप्पणी करते हुए कांग्रेस ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसके बजाय एक व्यक्ति एक सरकार एक पूंजीपति में विश्वास रखते हैं। इतना ही नहीं, पार्टी ने दावा किया है कि उन्होंने अपने करीबी दोस्त उद्योगपति गौतम अडानी के लिए मोदी मेड मोनोपोलीज की सुविधा प्रदान की है। G20 शिखर सम्मेलन में प्रधानमंत्री मोदी के पिछले बयानों को याद करते हुए कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने ये बातें कही। मणिपुर राज्य मंत्रिमंडल ने बीते शनिवार शाम को मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह की अध्यक्षता में हुई एक बैठक में शुक्रवार की गोलाबारी के दौरान नागरिकों पर केंद्रीय सुरक्षा बलों की अवांछित कार्रवाई की निंदा की। टेंग्नौपाल जिले के पतेल में हुई गोलीबारी की इस घटना में तीन लोगों की मौत हो गई और पचास से अधिक घायल हो गए थे। बैठक में केंद्र को घटना से अवगत कराने का भी संकल्प लिया गया। एक रिपोर्ट में कहा गया है कि इससे पहले मैतेई समुदाय के सैकड़ों लोगों ने कुकी गांवों पर हमला करने का प्रयास किया था, जिसमें दो लोगों की मौत हो गई और पचास घायल हो गए थे। हिंदुत्ववादी नेता और उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद स्थित डासना देवी मंदिर के पुजारी यति नरसिंहानंद के खिलाफ पूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में कथित रूप से अपमानजनक टिप्पणी करने के लिए केस दर्ज किया गया है। पुलिस कमिश्नर अजय कुमार मिश्रा ने बताया कि सोशल मीडिया पर वायरल हुई एक वीडियो क्लिप के आधार पर एफआईआर दर्ज की गई है। एनडीटीवी में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार सोलह सेकंड के वीडियो क्लिप में नरसिंहानंद पूर्व राष्ट्रपति कलाम के बारे में अप्रिय टिप्पणी करने के अलावा मुसलमानों के लिए आपत्तिजनक भाषा का इस्तेमाल करते दिखाई दे रहे हैं। वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन देश के ज्यादातर अहम शहरों में चलने लगी है। इसके अलावा स्लीपर वंदे भारत की भी तैयारी है। यही नहीं, अब कमजोर आर्थिक वर्ग के लोगों के लिए भी वंदे भारत ट्रेनें आने वाली हैं। इन ट्रेनों का अभी तक नाम तय नहीं है, लेकिन इन्हें वंदे साधारण ट्रेन कहा जा रहा है। ये ट्रेनें किराए के लिहाज से सस्ती होंगी और सुविधाएं लग्जरी होंगी। इन ट्रेनों में कुल चौबीस कोच होंगे और दो इंजन लगाए जाएंगे। रेलवे ने इसे लेकर आधिकारिक तौर पर कुछ नहीं कहा है, लेकिन सोशल मीडिया पर इसका लुक वायरल हो रहा है।
बीजेपी के खिलाफ विपक्षी गठबंधन के सूत्रधार रहे nitish kumar और आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी ने 2024 के चुनाव को लेकर अपने अपने नेताओं की मन की बात को जानने की कवायद शुरू कर दी है। nitish kumar से दो दिनों तक पटना में जेडीयू और के प्रखंड अध्यक्ष से लेकर जिला अध्यक्ष तक के नेताओं से वन टू वन मुलाकात किया गया। तो जयंत चौधरी पश्चिमी यूपी के आरएलडी नेताओं की बैठक कर फीडबैक लेंगे। जयंत चौधरी ने आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर ब्रज क्षेत्र के नेताओं के साथ बैठक किया। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपनी पत्नी और बिहार की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के साथ देवघर पहुंचे, जहां राजद कार्यकर्ताओं के द्वारा एयरपोर्ट पर उन्हें बुक्के देकर उनका जमकर स्वागत किया गया। वहीं आज सुबह वह साढ़े छह बजे पत्नी राबड़ी देवी के साथ देवघर के बाबा बैद्यनाथ मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना की। बता दें कि इस दौरान lalu yadav और राबड़ी देवी के द्वारा बाबा बैद्यनाथ पर इक्कीस लीटर दूध अभिषेक किया गया। वहीं पूजा के बाद lalu yadav ने माथा टेका और देश दुनिया सबके लिए प्रार्थना की। बिहार राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर के द्वारा राजधानी पटना के खुदा बख्श लाइब्रेरी के सभागार में आयोजित दो दिवसीय सेमिनार के उद्घाटन में वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बातें करते हुए कहा गया कि मदरसों में आईटी, कंप्यूटर विज्ञान जैसे विषयों की पढ़ाई होनी चाहिए। उन्होंने कहा कि मदरसा शिक्षा के विकास में राजभवन की ओर से भी सहयोग किया जाएगा। कुछ लोग ऐसे हैं जो मदरसा को लेकर गलत बयानी करते हैं। ऐसे में हम लोगों की जिम्मेदारी है कि मदरसों में छात्रों को उत्कृष्ट और आधुनिक शिक्षा देकर ऐसा उदाहरण पेश करें। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, नोनू गोलू कुमार, अर्जुन राम, गया सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनुपमा कुमारी, मोहम्मद फहीम, नौशद अंसारी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र के सड़कों की स्थिति कैसी है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।